hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी घर में सुरक्षित होंगे, अच्छे होंगे, पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू कर रहे होंगे। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, सिक्सटीन टू ट्वेंटी फाइव हमारा नेट का डेट आ चुका है। नेट एग्ज़ाम होगा हमारा नेट का, NET/JRF के लिए। तो आप textile की जो तैयारी है मेरे चैनल यानी thetextileworld के थ्रू कर सकते हैं। अगर आपको मेरे टॉपिक्स समझ में आते हैं so please hit the thumb icon, hit the bell icon, so that जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन आए और आप उसे देख के बेनिफिट ले सकें। ओके, तो आज का जो हमारा ऑब्जेक्टिव है जिसके बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं वो है textile chemistry, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और textile chemistry मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी कवर किया हुआ है। जैसा कि मैंने बताया था ये बहुत ही हमारा वाइड टॉपिक है, वाइड मतलब हम, अ, एक वीडियो में पूरा कवर नहीं कर सकते हैं, बड़ा टॉपिक है, इसलिए मैं इसके कंटिन्यूएशन में वीडियोस बना रही हूँ। Okay, and this is my mail ID, through this you can contact to me any time if you want, if you need any help, मुझसे कोई भी हेल्प चाहिए तो आप इससे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और else you can also contact to me through my social media handles which I already mention in the description box, तो आप वहाँ से लिंक लेके मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो आज का टॉपिक आपने देख लिया, आज का ऑब्जेक्टिव हमारा क्या है तो हम देख लेते हैं डिस्कशन क्या रहेगा आज का। तो आज हमारा एप्लीकेशंस ऑफ डाइंग का डिस्कशन रहेगा, क्योंकि हम डाइंग के बारे में, डाइंग का जो रोल है हमारा textile chemistry से कैसे कोरिलेट करते हैं ये भी मैंने बताया है। इसकी लिंक मैं, अ, डाल दूंगी, आप आई बटन को क्लिक करके उसे वो वीडियोस भी देख सकते हैं। एंड ऑल्सो मैंने dyes क्या है कंपेयर कर, किया हुआ है dyes एंड पिगमेंटेशन में, इसका भी वीडियो एक बनाया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं। And then classification of dyeing, types of dyeing, उनके टाइप क्या होते हैं, उनको कैसे यूज़ करते हैं, किन फाइबर पे, किन फैब्रिक पे, क्या प्रोसेस होता है, ये सारा मैंने कवर किया हुआ है। ये भी आप मेरे प्रीवियस, अ, जो वीडियोस हैं उसमें देख सकते हैं। ओके, आज का जो lecture है वो हमारा है, आज का जो वीडियो है applications of dyeing. Applications of dyeing का मतलब ये है कि जो हमारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप से डाइंग होती है, like fibre dyeing, yarn dyeing, fabric dyeing and garment dyeing, तो ये क्यों होती है हमारी, ये भी मैंने पूछा हुआ था कि कौन सा जो डाइंग होती है वो बेस्ट होती है। अभी तक मेरे पास रिस्पॉन्स नहीं आया, आप जल्दी से रिस्पॉन्स करके बताइए मुझे। ओके, तो ये जो चार तरीके की हमारी डाइंग होती हैं, इनमें मशीन्स कौन सी यूज़ होती हैं, आज के वीडियो में मैं सिर्फ उन मशीन के बारे में इंट्रोडक्शन दूंगी कि कौन-कौन सी मशीन्स यूज़ होती हैं। फिर नेक्स्ट lecture में, नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर करूंगी उनका डिटेल्ड नॉलेज। ओके, तो जो हमारे कियर डाइंग, डोप डाइंग, ये सारी मशीन जो है हमारी dope dyeing, kier dyeing machines हैं ये, इनके बारे में मैं नेक्स्ट lecture में कवर करूँगी, नेक्स्ट वीडियो में।
और आज सिर्फ हमारा इंट्रोडक्टरी है, आज हम सिर्फ जो है नाम जानेंगे क्या क्या मशीन्स यूज़ होती हैं किन किन डाइंग में। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा चार्ट बनाया हुआ है जो कि ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए बहुत ही यूज़फुल है। अगर उनसे पूछा जाता है कि कौन कौन सी डाइंग यूज़ होती हैं, क्या क्या प्रोसेस होते हैं, वो ये चार्ट बना के अच्छे मार्क्स डेफिनेटली पा सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख लीजिए फाइबर डाइंग जो होती है, इनमें हम दो तरीके की डाइंग जो मशीन्स होती हैं वो यूज़ कर रहे हैं। पहली है हमारी kier dyeing machine and second one is dope dyeing machine. Okay, तो दूसरी हम दूसरे पे जल्दी बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से आते हैं। दूसरी है हमारी yarn dyeing machine. Yarn dyeing में हम तीन टाइप की मशीन्स यूज़ कर रहे हैं, seam dyeing machine and packaging machine and beam machine. तो ये तीन तरीके की मशीन हम यार्न डाइंग के लिए। देन फैब्रिक मशीन में, सॉरी फैब्रिक डाइंग जो प्रोसेस होता है, फैब्रिक dyeing process में हम चार तरीके की मशीन्स यूज़ कर रहे हैं, beam, jig, winch and jet machine. Okay, then garment machine, garment dyeing हमारी होती है। अब हम देख लेते हैं जो हमारी फर्स्ट वन है fabric dyeing, fibre dyeing machine. तो यहाँ पे मैंने मेंशन करी हुई है जो फैब्रिक फाइबर डाइंग की जो मशीनरीज यूज़ होती हैं। ये सारी मशीन देखिए, ये सारी मशीन हमने यूज़ नहीं करी है, एज अ स्टूडेंट हमने नहीं यूज़ करी हैं, लेकिन आप textile वंस, textile जो इंडस्ट्री वर्कर्स होते हैं उन लोगों ने ये डेफिनेटली यूज़ करी होंगी। अगर इन सारी मशीन्स में उन लोगों को कोई, अगर मुझे ये तो नहीं पता है कि मेरे चैनल से textile से जो वर्कर्स हैं वो ऐड हैं कि सारे स्टूडेंट ही ऐड हैं, तो आप मुझे बताइए अगर आपको इन मशीन्स के बारे में कोई भी मशीन आपको नहीं समझ में आ रही हो तो मैं उसको डिटेल में आपको बताऊंगी। और बाकी तो मैं डिस्कस करूंगी ही जो हमारी ये दो kier and dope dyeing machine है। तो ये जो kier and dope dyeing machine है वो हमें नॉर्मली हमारे एग्ज़ाम्स में आती है, इसलिए मैं इसको इसको डिस्कस करूँगी। लेकिन ये जो सारी मशीन्स होती हैं वो इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होती हैं। ओके, तो हमें इतना ज़रूरी नहीं है जानना, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि ये ये मशीन्स जो होती हैं वो फाइबर डाइंग में यूज़ होती हैं। और textile पर्सन के लिए जो मशीन, जो इंडस्ट्री में वर्क कर रहे हैं उनके लिए स्पेशली मैं बोल रही हूँ, अगर किसी भी मशीन के बारे में आपको मतलब आपको आपको जानना है, होप आपको पता होगा, लेकिन अगर आपको जानना है तो आप मुझे बताइए कमेंट करके या जैसा भी मैंने आपको बताया हुआ है, तो मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगी कि आपको एज सून एज पॉसिबल मैं वीडियो के थ्रू आपको समझा सकूँ। नेक्स्ट वन आप देख लीजिए यार्न डाइंग। तो यार्न डाइंग जो होती है हमारी दो प्रोसेसेस उसके रहते हैं यार्न डाइंग के लिए, hank form and package form. Hank form क्या होता है? हैंक मतलब होता है लच्छी बनाना, किसी भी यार्न की हम लच्छी बना के देन डाइंग करते हैं, इस टाइप की लच्छी। ओके, एंड पैकेजिंग डाइंग क्या होती है? पैकेज फॉर्म जो होता है, लाइक अब लीज होती है, रील जो होती है घर में नॉर्मली आप देखते होंगे, रील जो होती है इसमें ऐसे ऐसे थ्रेड हमारा पूरा रैप होता है, पैकेज होता है, जो मतलब मशीन जो मार्केट में मिलता है। ओके, तो उसको हम बोलते हैं पैकेज फॉर्म। और हैंग फॉर्म मैंने बताया आपको इस टाइप की लच्छी बनी होती है।
इनके जो हैं दोनों के hank dyeing and hank form and package form, इन दोनों के ही अलग अलग प्रोसेस होते हैं, अलग अलग मशीन्स यूज़ होती हैं। तो हैंक जो प्रोसेस होता है उसमें ये चा-, ये तीन मशीन, चार मशीन यूज़ होती हैं, जिनके नाम यहाँ पे मैंने मेंशन किए हुए हैं। ये आपको मतलब एग्ज़ाम्स में नहीं आती है ये, लेकिन अ, मैं फिर से कहूँगी textile industry workers के लिए ये यूज़फुल है। उनको अगर जानना है तो मैं डिस्कस कर दूँगी। और एज अ स्टूडेंट भी अगर आपको क्यूरियसिटी है, आपको मशीन्स के बारे में जानना है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं I have no any problem, मैं डिस्कस कर दूँगी। ओके, देन पैकेज डाइंग में क्या होता है, पैकेज फॉर्म में क्या रहता है हमारा कि हमारी तीन टाइप की प्रोसेस, तीन टाइप की मशीन्स होती हैं। ये हमारे तीन टाइप की क्या है, cope dyeing machine, cheese cheese dyeing machine and warp dyeing machine. तो ये हमारे तीन प्रोसेसेस रहते हैं, आप प्रोसेस बोल सकते हैं क्योंकि इनकी तीनों की अलग-अलग मशीन यूज़ होती है, अलग-अलग प्रोसेस में अलग-अलग मशीन यूज़ होती है। यहाँ पे अब मैंने तीनों के बारे में बताया हुआ है। जो ये है cope dyeing machine, cheese dyeing machine and warp dyeing machine, ये तीनों डाइंग मशीन के बारे में मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। और ये तीनों की जो अलग-अलग मशीन यूज़ होती हैं वो ये यहाँ पे दी हुई हैं। ओके, देख सकते हैं आप। देखिए ये आपको मतलब नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि आप textile पर्सन हैं, आपको हर चीज़ के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई आपसे पूछ दे कि हाँ long close cope dyeing machine ये किस प्रोसेस में यूज़ होती है, किस चीज़ की डाइंग के लिए यूज़ होती है, तो आप ब्लैंक हो जाएं। ओके, क्योंकि आप textile पर्सन हैं इसलिए मैंने ये सारी मेंशन करी हुई है मशीन्स के बारे में। देन यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पैकेजिंग के डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस होते हैं, ये स्पूल डाइंग का होता है, बिल्कुल इस टाइप का ये होता है, इसको स्पूल डाइंग में डाइंग सॉरी स्पूल पैकेजिंग बोलते हैं। लीज होती है इस टाइप की, इस टाइप की होती है, इसको कोन बोलते हैं। और लीज होती है, मैं बताती हूँ आपको, लीज ऐसी होती है ये इस टाइप की। मैंने जब अपनी इंटर्नशिप करी थी तब मैंने ये सारी चीज़ें सीखी थी कि ये लीज होती है, इसमें हम रैप करके इसमें हम इसके थ्रू भी डाइंग करते हैं। ये कोन होता है, इसमें हमारी पैकेजिंग होती है, बाइंडिंग होती है, जो हमारे वाप यार्न्स होते हैं, वाप थ्रेड होते हैं। एंड देन ये स्पूल होता है, ये कोप होता है, ये कोन यहाँ पे मैं किया हुआ है, मैंने यहाँ पे आपको ड्रॉ करके और अच्छे से समझाने की कोशिश की है। देन ये कोकून्स आप यहाँ देख सकते हैं, कंटेनर्स और अलग-अलग टाइप के सारे पैकेजिंग प्रोसेस यहाँ मेंशन करे गए हैं। ठीक है, ये फिर आपका आता है fabric dyeing machine. Fabric dyeing machine में हम jet dyeing machine, jigger dyeing machine, padding mangles dyeing machine, beam dyeing machine, winch dyeing machine, high temperature winch dyeing machine and mortar metal stand fast dyeing machine, solvent dyeing machine, ये सारी मशीन्स यूज़ होती हैं। ये मैंने तो इन सब पे काम किया हुआ है। आपको अगर किसी के बारे में भी मतलब पूछना हो तो आप इजीली मुझसे मतलब कमेंट कर सकते हैं, तो मैं मशीन के बारे में डिस्क्राइब कर दूंगी, कैसे क्या वर्क होता है, कितना फैब्रिक होता है, कितने टाइम में होता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता सकती हूँ। ओके, आप नोट डाउन कर सकते हैं ये सारी मशीन्स के बारे में। देन गारमेंट डाइंग मशीन, देखिए आपने यार्न, फैब्रिक एंड फाइबर इन तीनों की डाइंग के बारे में तो आपने सुना होगा, इन तीनों की मशीन भी आपने सुनी होंगी, लेकिन जो हमारा गारमेंट डाइंग मशीन होता है उसके उसके बारे में बहुत कम लोग डिस्कशन करते हैं, क्योंकि इनमें कोई ऐसा स्पेसिफिक कोई मेथड नहीं होता अलग से कि हाँ हम ये वाला डाइंग को गारमेंट डाइंग के लिए। और सबसे बड़ी बात, गारमेंट डाइंग जो हमारी होती है वो बहुत ही कम यूज़ करी जाती है, क्योंकि ये मतलब इतना अच्छा प्रोसेस नहीं बोला जाता है। लेकिन जब रेयर केस में जब हमारा नहीं अच्छा फिनिश आ रहा है, जो हमारे गुड्स बन के तैयार हो रहे हैं textile गुड्स, तो उसमें नहीं फिनिश आ रही, तब हम गारमेंट डाइंग यूज़ करते हैं। इसमें हम पूरा पूरा प्रोडक्ट जो हमारा प्रोडक्ट होता है, इसलिए हम यहाँ पे गुड्स वर्ड यूज़ कर रहे हैं। गुड्स मतलब जो हमारा मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट होता है, उसमें जब हमें कोई डाइंग करनी होती है तो वो हमारा गारमेंट डाइंग हो जाती है। तो देख लेते हैं, this this method is the last process of dyeing of goods. ये लास्ट प्रोसेस है, क्योंकि जो हमारे तीन पहले प्रोसेस होते हैं, फाइबर, यार्न एंड फैब्रिक, ये तीन हमारे जो है पहले प्रोसेस होते हैं। उसके बाद में चौथा प्रोसेस गारमेंट डाइंग होता है। This is the last one and बहुत ही लीस्ट यूज़ होता है। ओके, गुड्स में यूज़ होता है। However the penetration of dye solution may not be completely passed to the fibre such as between the seams, buttons, zippers. तो सीम्स, बटन एंड जिपर्स में बहुत अच्छे से पेनिट डाई का पेनिट्रेशन जब नहीं हो पाता है, जब अलग से वाइट वाइट बटन्स आप देखते होंगे बटन्स में या जिपर्स में दिखता है, तो वो होते हैं डिफेक्टिव पीस जो हम, जो कि हमें तो मतलब हम क्योंकि इतना अच्छा नहीं जानते हैं टेक्सटाइल्स के बारे में जो नॉर्मल कंज्यूमर्स होते हैं, लेकिन जो textile वंस होते हैं और जैसे हम लोग भी अब तो मैं तो ईज़िली मुझे समझ में आ जाता है कि हाँ कुछ भी अगर डिफेक्ट है कोई भी गारमेंट में या कोई फैब्रिक ये कोई दूसरा बोला नहीं ये कॉटन है, मुझे पता है कि नहीं ये पॉलिस्टर कॉटन पॉलिस्टर मिक्स है, तो मैं ईज़िली बोल सकती हूँ उससे, है ना। तो इस इसीलिए आपको चीज़ों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, आपको पता ही नहीं होगा तो आप बोलेंगे क्या उससे। इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा बताने की कोशिश करती हूँ कि मतलब आपको अवेयर होना चाहिए अपनी चीज़ों के बारे में। तो इसलिए हम यूज़ करते हैं garment dyeing method. Normally it is used for lingeries, socks, sweater sweater dyeing etcetera etcetera. तो इन सब चीज़ों के लिए हम गारमेंट डाइंग यूज़ करते हैं। गारमेंट डाइंग के दो प्रोसेसेस होते हैं, पहला है exhaustion process, second one is continuous process. तो ये देख लेते हैं क्या प्रोसेस है। एग्जॉशन प्रोसेस क्या है, जैसे नाम से आपको पता चला होगा, एग्जॉस्ट करना किसी भी चीज़ को। तो एग्जॉस्ट में इसमें क्या रहेगा, डाई को डाई को एब्जॉर्ब करने को यहाँ पे एग्जॉशन बोला गया है। This method is using of lots of water as shown in liquor ratio. तो इसमें क्या है, लिकर, इसमें हम डाई टू लिकर रेशियो पे वर्क करते हैं। इसमें जो मेथड रहता है डाइंग का वो डाई टू लिकर रेशियो पे वर्क करता है, जो मेथड होता है इस प्रोसेस का।
तो लिकर किसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करते हैं, वो हमारा प्रोडक्ट जिसको हम डाई करना चा करना चाह रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हमारा लिकर डिपेंड होता है, जिससे कि हमारा जो गुड्स है, textile गुड्स है, वो अच्छे से डिप हो जाए और डाई का पेनिट्रेशन अच्छे से हो जाए, डाई अच्छे से उसमें अच्छे से डाई हो जाए fabric. This should immerse the goods into the uh, into dye solution for a long time in order to let the dye penetrate into the goods. This will uh, this will lead to produce more waste water than the continuous process. Comparatively continuous process, exhaustion process जो होता है वो ज़्यादा वाटर उसमें चाहिए होता है और हमारा वाटर वेस्ट होता है आफ्टर डाइंग। देन इसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस भी मैंने मेंशन किए हैं। इनएक्सपेंसिव होता है एग्जॉशन प्रोसेस हमारा, इनएक्सपेंसिव मतलब हमें कम पैसों की ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा बजट नहीं चाहिए होता है, हमें एक नॉर्मल स्टोव, नॉर्मल गैस चाहिए रहती है और डाई और वाटर चाहिए होता है। No need no need to train the workers to look after the run them properly. तो कोई ट्रेंड वर्कर्स नहीं चाहिए होते हैं। आप इसको अपने कॉलेजेस में आपने देखा होगा ग्रेजुएशन वाले बच्चों ने, उन वो लोग जब डाई करते हैं तो नॉर्मल स्टोव्स ही यूज़ करते हैं, तो आपको कोई ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं होती, उसमें आपके टीचर्स एक बार बता देती हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग डाई कर लेते हैं। डिसएडवांटेजेस क्या हैं इसके? Lots of water needed, very slowly, very slow process. तो इसका प्रोसेस जो होता है बहुत स्लो होता है क्योंकि देखिए डाई एब्जॉर्ब करने के लिए टाइम तो चाहिए रहेगा, तो वो मतलब पूरा आप थर्टी मिनट्स तो चाहिए रहता है कि आप बॉयल होगा वाटर, उसके बाद डाई डालेंगे आप, उसके बाद अपना फैब्रिक आप डालेंगे, तो ऐसा ये रहता है। ओके, देन यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्रोसेस मेंशन किया है। यहाँ पे डाई है, देन डाई और लिकर का ये सोल्यूशन है, डाई लिकर को डिज़ोल्व करा, उसके बाद हमने फैब्रिक अपना गारमेंट जो है डिप किया और डाई पेनिट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो गया। ओके, देन हम देखते हैं कंटिन्यूस प्रोसेस। कंटिन्यूस प्रोसेस क्या होता है? This method is designed by putting different machinery into a sequence so that it can produced the dyed fabric into in one pass only. So इस प्रोसेस में क्या रहता है कि इनमें जो है जो मशीनरी का सीक्वेंस है ऐसे अरेंज किया जाता है कि एक बार फैब्रिक निकले और डिप करके पूरा डाई होके बस निकल आए। ऐस इसमें ज़्यादा देर, ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस नहीं है, मतलब वेरी फास्ट प्रोसेस है। तो इसको हम one time, one pass only, मतलब ऐसे बोलते हैं dyed fabric in one pass. ये तो इसके एडवांटेज क्या है? Very fast process, fast process है। Small amount of water in process, small amount of water needed होता है प्रोसेस के लिए। देन डिसएडवांटेज क्या है? वेरी एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव है क्योंकि इसमें मोटर्स, मशीनरीज यूज़ होती हैं। Need to train the work the worker to look after the run them properly. तो वर्कर्स जो है ट्रेंड चाहिए होते हैं कि कब हमें फैब्रिक को इंसर्ट करना है, कब हमारा फैब्रिक को फैब्रिक डाई होके आ गया है तो उसको हमें रखना है, तो ये सारी ट्रेनिंग चाहिए रहती है वर्कर्स को। यहाँ पे आप प्रोसेस देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए ये मशीन एक ऐड है, ये मोटर एक ऐड है, यहाँ पे रोलर्स ऐड हैं। तो यहाँ से जब हमारा ये फैब्रिक हमारा फीड होता है यहाँ पे इस रोलर में, देन ऐसे फैब्रिक जाता है इन दोनों रोलर के थ्रू। ये पूरा डाई बाथ है, इस यहाँ पे डाई पेनिट्रेशन प्रोसेस यहाँ इतना ये प्रोसेस रहता है इतना। देन इसके बाद जो एक्स्ट्रा डाई है यहाँ से निकल के ऐसे रोल होती रहती है। ये इसका प्रोसेस रहता है dyeing process. सो ईजिली है पर ट्रेंड वर्कर्स ज़रूरी होते हैं इसमें। सो थैंक यू, आज के लिए इतना ही। मैं कोशिश करती हूँ कि वीडियो जो है मेरे वो शॉर्ट रहें, क्योंकि नॉर्मल अगर मैं 45 मिनट्स का वीडियो बनाने लगूँगी तो मेरे वीडियो आप क्यों देखेंगे। सबसे बड़ी बात 45 मिनट्स का जो लेक्चर हमारा ऑफलाइन जो लेक्चर होता है वहाँ पे ही बोर हो जाते हैं हम। मैं भी स्टूडेंट रही हूँ तो मुझे भी पता है कि अगर हम शॉर्ट वीडियो ही डालेंगे, थोड़े मतलब कम टाइम लेके जो चीज़ों को अच्छे से समझाने की कोशिश मैं करती हूँ आपसे। ऐसा नहीं है कि मैं पूरा बहुत बड़ा सा टॉपिक ले रही हूँ फिर उसको 45 मिनट से एक घंटे कवर कर रही हूँ। तो इसलिए मैं छोटे-छोटे वीडियोस बनाती हूँ जिसको आप इंटरेस्ट लेके अच्छे से सुन सकें। और हाँ, एक, एक चीज़ और मुझे डिस्कस करनी थी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं लाइव क्लासेस के लिए तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। लाइव क्लासेस में क्या रहेगा, आपके क्वेश्चंस को मैं डायरेक्टली सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। जैसा कि ऐसा बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है कि आप कमेंट करके मुझे क्वेश्चन पूछते हैं, देन मैं फिर आपको वीडियो के थ्रू आंसर देती हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा है कि अगर ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस अगर चाहेगी तो मैं लाइव क्लासेस ले लूँगी और उससे लाइव, लाइव आपके क्वेश्चंस का आंसर आपको दे पाऊँगी। एंड ऑल्सो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को अगर आपको अच्छा लगे। ओके, तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then stay home, stay safe and bye bye.